स्वागत है आपका फ्री जीके के चैनल पे। मेरा नाम है किरण भाबर। अभी तक जितने भी प्रधानमंत्री बने हैं भारत में उनको हम याद करेंगे ट्रिक से, कोई दोहा यूज़ नहीं करूंगी। जैसा कि आपने बहुत सारी वीडियो में देखा होगा वो कंफ्यूज कर रहा है दोहा, ठीक है। तो हम ट्रिक का यूज़ करेंगे जिसमें हम फैक्ट का यूज़ भी करेंगे और कंसेप्ट का भी यूज़ करेंगे। देखिए इनके नाम है और ये इनके कार्यकाल है। मैं अलग से वीडियो बना चुकी हूँ जिसमें हमने इनके बारे में वो सारे पॉइंट समझे हैं, पढ़े हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं और MCQs भी कवर कर लिए हैं। आज सिर्फ ट्रिक से इनको क्रम से याद करेंगे, ठीक है। तो देखिए पंडित जवाहरलाल नेहरू जी जो सबसे पहले भारत के प्रधानमंत्री बने हैं और सबसे लंबा कार्यकाल इनका ही रहा है, 16 साल 9 महीने और 12 दिन, ठीक है। 16 साल 9 महीने 12 दिन, इतना लंबा इनका कार्यकाल रहा है। तो देखिए पहले आते हैं जवाहरलाल नेहरू जी, उसके बाद ये सिर्फ ध्यान रखने वाली चीज़ है, इसे हम ट्रिक में नहीं इंक्लूड करेंगे क्योंकि ये कार्यवाहक रहे हैं गुलजारी लाल नंदा। क्या हुआ था, इनकी मृत्यु हो गई थी, तो मृत्यु होने के बाद ये प्रधानमंत्री का पद इतना बड़ा है तो उसको खाली तो छोड़ नहीं सकते, तो तत्काल किसी को कार्यवाहक के रूप में बनाना पड़ता है जब तक ये एक नए प्रधानमंत्री नियुक्त ना हो, है ना। राष्ट्रपति जी नियुक्त करते हैं इनको। तो देखिए गुलजारी लाल नंदा यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। हुआ क्या था समझा देती हूँ। जवाहरलाल नेहरू जी की मृत्यु हो गई थी, ठीक है, समय में ही, जब ये अपना कार्यकाल कर रहे थे उस समय में ही हो गई थी। तो कार्यवाहक के रूप में गुलजारी लाल नंदा आए थे। उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री जी आए थे जो ताशकंद में इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। बाहर, बाहर भारत के बाहर गए थे ताशकंद में 1966, 11 जनवरी का दिन था, तो इनकी मृत्यु हो गई थी। तो उसके बाद वापस गुलजारी लाल नंदा को कार्यवाहक बना दिया गया, ठीक है। उसके बाद नई प्रधानमंत्री चुनी गई इनकी बेटी जो है जवाहरलाल नेहरू की। अब देखिए ट्रिक से याद कर लेते हैं, ये सब समझने के लिए है, ट्रिक में इनको इंक्लूड नहीं करेंगे। गुलजारी लाल नंदा एक कार्यवाहक के रूप में इन्होंने कार्य किया जब तक कि नए प्रधानमंत्री नहीं बन गए, ठीक है, क्योंकि पद बहुत बड़ा है, उसको खाली नहीं छोड़ सकते। तब देखिए इसको याद करते हैं, जवाहरलाल नेहरू जी है ना, ट्रिक से याद करेंगे। जवाहरलाल नेहरू जी के बाद आए थे लाल बहादुर शास्त्री। कैसे याद करोगे? लाल लाल, कैसे? लाल लाल, लाल के बाद आया बिल्कुल लाल, ठीक है। लाल के बाद कौन आया? बिल्कुल लाल आ गया। हमारे भारत के ये लाल हैं जवाहरलाल नेहरू जी, और इनके बाद एक और लाल आए, वो थे लाल बहादुर शास्त्री। यहाँ देखिए एक चीज़ ये भी, गुलजारी लाल नंदा, इनमें भी लाल वर्ड आ रहा है, लेकिन एक कार्यवाहक थे। हम कार्यवाहक से समझने के लिए यूज़ कर रहे हैं इनका नाम, यहाँ पर ट्रिक में इनको इंक्लूड नहीं करेंगे, है ना। तो लाल लाल, जवाहरलाल, फिर यह है लाल बहादुर शास्त्री। तो लाल के बाद लाल, हमारे भारत के दो लाल, जवाहरलाल फिर लाल बहादुर शास्त्री, ठीक है। समझ में आ गया आपको? लाल के बाद बिल्कुल लाल आ रहा है। तो पहले वाले तो आप सबको याद ही होगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। उसके बाद देखिए इनकी बेटी आती है, कौन आती है? इनकी बेटी आती है। तो उनको याद करना भी आसान है कि पहले पिताजी आए जवाहरलाल नेहरू, उनके बाद इनकी बेटी, ठीक है, क्योंकि लाल के बाद लाल आया, फिर उनकी बेटी, किनकी बेटी? जवाहरलाल नेहरू जी की बेटी, ठीक है, इंदिरा गांधी। थर्ड नंबर पे कौन है? इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी जी पद से हटा दी गई। क्यों? क्योंकि इन्होंने पद से तो नहीं हटाई थी, एक्चुअल में क्या हुआ था, इनकी सरकार गिर गई। बाद में जब एक और बार इलेक्शन हुआ तो इतनी बुरी तरह से हारे, इतनी बुरी तरह से हारे कि दो साल, फिर ये देखिए दो साल सेवेंटी सेवन से लेकर नाइन्टी, सेवेंटी नाइन और सेवेंटी नाइन से लेकर एटी, है ना, तो यहाँ पर कुछ साल फिर गैर कांग्रेसी लोगों ने पद को संभाला, ठीक है, क्योंकि आप जानते हैं कांग्रेस से प्रधानमंत्री बन रही थी पहले, तो गैर कांग्रेसी आए थे क्योंकि इन्होंने आपातकाल घोषित कर दिया था, जिससे बहुत नाराज़ हो गए थे सब। तो देखिए जब ये गई तो इन्होंने कहा कि मेरा चरण आएगा, फिर से मेरा वंश आ, मतलब कि इस पद को संभालेंगे, ठीक है। इंदिरा गांधी जी क्या कहते हुए गए कि मेरा चरण वापस आएगा, देखना मेरा चरण वापस आएगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। इंदिरा गांधी जी ने कहा मेरा चरण वापस आएगा, तो वही हुआ, इंदिरा गांधी जी चले गए। उसके बाद मेरा चरण मोरारजी देसाई जो है गैर कांग्रेसी, मेरा चरण, मेरा चरण से हो गया मोरारजी देसाई और चरण से हो गया चौधरी चरण सिंह, ठीक है। तो इंदिरा गांधी जी ने कहा कि मेरा चरण वापस आएगा, तो वापस आया। इंदिरा गांधी जी के बाद मोरारजी से हो गया मेरा और चरण से हो गया चौधरी चरण सिंह। तो देखिए वापस इनका चरण आया और छठे नंबर पे वापस आई इंदिरा गांधी। चरण में मतलब इनका जो वापस चरण आना था, इन्होंने कहा था ना कि मेरा वंश वापस आगे बढ़ेगा, तो वही हुआ, इनका बेटा आया फिर राजीव गांधी। समझ गए आप, आसान है याद करना। वापस इसको समझ लेते हैं। देखिए पहले आए जवाहरलाल नेहरू जी, फिर उनके बाद जस्ट आए वो भी थे लाल, तो वो लाल के बाद ही लाल आया, तो वो था लाल बहादुर शास्त्री जी, ठीक है। तो उनके बाद उनकी बेटी आई जवाहरलाल नेहरू जी की, जो थी इंदिरा गांधी जी। इंदिरा गांधी जी अपने पावर का मिसयूज़ कर गई, यहाँ पर उन्होंने आपातकाल लगा दिया जिसका कुछ ठोस रीज़न नहीं था, तो इन इनको मतलब कि हार का सामना करना पड़ा, ठीक है। तो क्या हुआ, इन्होंने गुस्से में बोला कि मेरा चरण वापस आएगा, देखना मैं वापस आऊँगी एक और बार, मेरा चरण वापस आएगा। तो मेरा से हो गया मोरारजी देसाई, चरण से हो गया चौधरी चरण सिंह, ठीक है। तो वही हुआ, वापस से चरण आया इनका, इंदिरा गांधी जी वापस लौट आए, ठीक है। इन्होंने बोला मेरा चरण वापस आएगा और वापस इंदिरा गांधी जी आई और उनके बाद उनके बेटे आए राजीव गांधी। आसान है याद करना, कोई इसमें कन्फ्यूज़न नहीं है। अब देखिए उसके बाद यहाँ से हम ट्रिक बनाना शुरू करते हैं। विश्वासनाथ प्रताप सिंह, ठीक है, ये भी ट्रिक है, मेरा चरण वापस आएगा, वापस इंदिरा गांधी जी आए और उनके साथ में बेटे को भी लाई, ठीक है। अब देखिए विश्वासनाथ प्रताप सिंह, विश्वासनाथ प्रताप सिंह ऐसे प्रधानमंत्री थे जो विश्वास मत प्राप्त करने में असफल होने वाले प्रथम प्रधानमंत्री रहे हैं, ठीक है। और जो चरण सिंह है ना, चौधरी चरण सिंह, ये एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री रहे हैं जो कभी भी लोकसभा में उपस्थित हुए ही नहीं, कभी भी लोकसभा में उपस्थित हुए ही नहीं। प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी दो दो अवधि में बनी है, ठीक है। देखिए एक एक लाइन में कंसेप्ट भी समझा देती हूँ। दो अलग अलग अवधि में बनी है ना ये। क्या बोल के निकल गई थी? मेरा चरण वापिस आएगा, मेरा चरण वापिस आएगा, वापिस आई, बेटे को भी साथ में लाई, ठीक है। अब देखिए एट्थ नंबर विश्वासनाथ प्रताप जी, ये विश्वास मत प्राप्त करने में ही असफल हो गए। जैसा नाम है बिल्कुल उसका उल्टा कर गए, ये विश्वास मत कभी प्राप्त कर ही नहीं पाए, ठीक है। तो देखिए विश्वास प्रताप सिंह, इनको याद रखेंगे। विश्वास का श आप देख रहे हैं कैसा लिखा हुआ है, बिल्कुल एट जैसा, बिल्कुल एट जैसा लिखा है। अगर छोटे बच्चे को बोलो इसको ऐसे लिखने के लिए तो बिल्कुल वो एट के डिज़ाइन बना देगा, ठीक है। तो देखेंगे आप ये श और एट दोनों एक जैसे दिख रहे हैं, तो यहाँ से आप याद कर लेंगे विश्वास प्रताप सिंह जी आठवें नंबर के प्रधानमंत्री थे, ठीक है। ज़्यादा नहीं है अलग, एट से लिखा हुआ, बिल्कुल एट जैसा ही यहाँ पर बन रहा है, ठीक है। अब देखिए चंद्रशेखर, इसको याद रख लीजिएगा कि चंदा मामा देखा आपने नौ बजे, कितने बजे देखा? नौ बजे। चंद्र से हो गया चंदा, और आपने कितने बजे देखा? नौ बजे। तो चंद्रशेखर जी, क्योंकि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, एक एक ही साल इन्होंने बिताए हैं। देखिए एक एक साल बिताने वालों में ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते नहीं हैं ये, इनके सिर्फ कुछ पॉइंट होते समझने के लिए। जैसे विश्वास प्रताप सिंह जी विश्वास मत प्राप्त करने में असफल होने वाले प्रथम प्रधानमंत्री थे, है ना। चंद्रशेखर देखिए आठ बजे तो चंद्रमा दिखता नहीं है, क्योंकि आठ से हमने याद कर लिया विश्वास प्रताप सिंह, है ना। दसवें नम-, दस बजे भी हम चंद्रमा को इतना ठीक से, मतलब वो तो फिर और ज़्यादा दिखने लग जाते हैं, लेकिन नौ बजे साफ साफ दिखने लग जाते हैं ना आपको, तो नौ से याद हो जाएगा आपको चंद्रशेखर, ठीक है। नौ बजे से याद हो जाएगा चंद्रशेखर। नौ बजे चंदा देखा आपने, ठीक है, चंदा नौ बजे देखा। अब देखिए दसवें नंबर पे है पी वी नरसिम्हा राव, ठीक है, पी वी नरसिम्हा राव। पद ग्रहण करने के समय ये किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे। ये पॉइंट है इनका याद करने का कि पीवी नरसिम्हा राव जब ये प्रधानमंत्री बने थे तो सदन के सदस्य नहीं थे। देखिए इसे याद करेंगे, वी को, वी को जैसे आपको वी लिखा हुआ है तो उसको हिंदी में ये इस तरह से लिखा हुआ है ना, इस तरह से, तो आप देख रहे हैं मिरर इमेज बन रही है टेन की, टेन की क्या बन रही है, मिरर इमेज बन रही है, है ना। जो वी है बिल्कुल टेन की मिरर इमेज बना रहा है, देख रहे होंगे आप, ये जैसे टेन ऐसे लिख लो या फिर ये जो वी है ये ऐसा लिख लो, तो ये थोड़ा सा आपको मिरर इमेज दिख रहा होगा टेन का, तो इस तरह से याद करिएगा कि टेंथ नंबर पे आता है पी वी नरसिम्हा राव, ठीक है। अब देखिए अटल बिहारी राव जी, ये जो ये है वाजपेयी, इनको याद करने का एक अलग तरीका है क्योंकि ये तीन बार दिखेंगे आपको, ठीक है, तीन बार बने हैं अलग-अलग अवधि में। पहले से मात्र तेरह दिन के लिए बने थे, है ना, जो कि सबसे कम समय वाले प्रधानमंत्री है। किसी कार्यकाल में सबसे कम समय इन्होंने निकाला था, मात्र तेरह दिन। बाद तो लंबी अवधि निकाल के गए थे, लेकिन पहले का जो कार्यकाल था सिर्फ तेरह दिन निकाला था। तो अटल बिहारी जी को हम याद करेंगे इलेवन फोर्टीन फिफ्टीन। कैसे याद करोगे? इलेवन फोर्टीन फिफ्टीन, ठीक है। इस डिजिट को याद रख लीजिएगा, इलेवन फोर्टीन फिफ्टीन, अटल बिहारी वाजपेयी जी में इलेवन फोर्टीन फिफ्टीन, ठीक है। अब देखिए सिर्फ ये याद रखना है आपको इनके इसमें डिजिट, बाकी तो सब ठीक है। जैसे कि आप जानते हैं इन्होंने सिर्फ तेरह दिन निकाले। कितने दिन निकाले? सिर्फ मात्र तेरह दिन। तो तेरह को छोड़ के इलेवन फोर्टीन फिफ्टीन, इस तरह से याद हो जाएगा आपको, इलेवन फोर्टीन फिफ्टीन। कैसे? इलेवन फोर्टीन फिफ्टीन, ठीक है। एक दो बार भी इसको ऐसे बोलोगे, रिपीट करोगे तो याद हो जाएगा कि ग्यारहवें नंबर पे भी बने थे, फोर्टीन नंबर पे भी बने थे और फिफ्टीन नंबर पे भी बने थे ना, इलेवन फोर्टीन फिफ्टीन। अब देखिए ट्वेल्व नंबर पे थे एच डी देवगढ़ देवगौड़ा। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ एक पॉइंट है समझने के लिए कि पद ग्रहण करते समय ये विधानसभा के सदस्य थे, ठीक है। देखिए काफ़ी कम समय निकाला, जो ये कम कम समय निकाल के गए ना, जैसे नाइन्टी सिक्स से नाइन्टी सेवन, जैसे वैसे आपको पता है पाँच साल का समय होता है इनका प्रधानमंत्री के पद का, लेकिन एक एक जो साल निकाल के गए इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। एच डी देवगौड़ा, इंद्र कुमार गुजराल इतने इंपॉर्टेंट नहीं हैं, तो इनका बस नाम ध्यान रखिएगा आप, ठीक है, कि अटल बिहारी वाजपेयी जी के बाद ये दो बने थे जो बहुत कम समय के लिए बने थे, एक एक साल भी मुश्किल से निकाल के गए, एच डी देवगौड़ा और इंद्र कुमार गुजराल, ठीक है। बाकी आपने याद कर लिया है अटल बिहारी जी वाजपेयी जी का इलेवन फोर्टीन फिफ्टीन क्रम, तो यहाँ से आपको याद हो जाएगा कि ये अटल बिहारी वाजपेयी जी है। बाकी बीच के दो दो पद थे वो बहुत ही कम समय में निकाल के गए, वो थे एच डी देवगौड़ा और इंद्र कुमार गुजराल, ठीक है। काफ़ी कम समय निकाल के गए हैं, इसलिए वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट यहाँ पर है। अब देखिए सिक्सटीन सेवनटीन वाले नंबर के, सेवनटीन वालों को याद कर लीजिए, सिक्सटीन अपने आप याद हो जाएगा। नरेंद्र दामोदर मोदी जी, ठीक है, नरेंद्र मोदी जी। तो आपको पता है नरेंद्र मोदी जी हमेशा क्या करते हैं? मन की बात करते हैं। क्या करते हैं? मन की बात करते हैं। तो मन की बात करते हैं नरेंद्र मोदी जी। तो डॉक्टर मनमोहन, मन की बात, मनमोहन सिंह जी आए पहले, फिर आए नरेंद्र मोदी जी, ठीक है। मन की बात करने ही आए हैं नरेंद्र मोदी जी। क्यों आए नरेंद्र मोदी जी? अपने मन की बात करने के लिए आए हैं, ठीक है। तो पहले मन आया उनका, मन की बात करने के लिए आए नरेंद्र मोदी जी। इस तरह से ट्रिक से याद हो जाएगा आपको। देखिए आसान था याद करना, काफ़ी सिंपल था। ये सारी लाइन मैं पहले आपको वीडियो में समझा चुकी हूँ और अभी मैंने आपको बता दिया है, फिर भी समझ लीजिएगा एक एक लाइन का ये। सबसे पहले जो प्रधानमंत्री हैं वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी है, जो 16 साल 9 महीने और 12 दिन निकाल के गए हैं और सबसे लंबा कार्यकाल है। देश की प्रथम महिला कौन है? श्रीमती इंदिरा गांधी जी है। और वो ऐसी महिला हैं जो दो अलग अलग अवधियों में प्रधानमंत्री बनी है ना। इन्होंने बोल के गई थी ना कि मेरा चरण वापस आएगा, और आई तो अपने बच्चे को भी लेकर आई, ठीक है, जो थे राजीव गांधी जी, है ना। मेरा चरण मोरारजी देसाई और चरण से हो गया चौधरी चरण सिंह, ठीक है। वापस याद करा दूंगी, अभी देखिएगा। पहली बार इंदिरा गांधी प्रधान बन, बनी तो वह राज्यसभा की सदस्य थी। कहाँ की सदस्य थी? राज्यसभा की सदस्य थी। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन बनता है।
चरण सिंह एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री रहे जो कभी लोकसभा में चरण ही नहीं रखे उन्होंने। <laughs> देखिए नाम में छुपा हुआ है ना, चरण सिंह एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री जी जो कभी लोकसभा में चरण ही नहीं रखे उन्होंने, उपस्थित ही नहीं हुए। विश्वास मत प्राप्त करने में असफल होने वाले विश्वासनाथ प्रताप, नाम में ही छुपे हैं सारे ट्रिक, ठीक है। चरण सिंह ने चरण ही नहीं रखे कभी लोकसभा में और विश्वास मत में असफल हो गए विश्वास प्रताप सिंह, जैसा नाम है वैसा काम कर गए। अब देखिएगा उससे बिल्कुल उल्टा कर गए, है ना। एक कार्यकाल में सबसे कम समय में प्रधानमंत्री के पद पे कौन रहे थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी। अटल बिहारी वाजपेयी जी मात्र तेरह दिन के रहे थे। तेरह दिन से हमने इसकी डिजिट कैसे याद करी? अटल बिहारी वाजपेयी जी के ग्यारह, चौदह और ये पंद्रह, इलेवन, फोर्टीन, फिफ्टीन। अटल बिहारी वाजपेयी जी इलेवन नंबर पे, फोर्टीन और फिफ्टीन नंबर पे रहे हैं। इलेवन नंबर पे जब थे तो मात्र तेरह दिन निकाल के गए थे, ठीक है। याद हो गया, काफ़ी आसान है। देखिए वापस याद करवाती हूँ, ध्यान से सुनिएगा, कोई दोहा नहीं है, बहुत अच्छी वीडियो है, सब वीडियो में आपको दोहा सुनने के लिए मिल जाएगा और दोहा बहुत कंफ्यूज करता है। देखिए जवाहरलाल नेहरू जी, लाल लाल, भारत के दो लाल आए थे पहले, वो बहुत अच्छे प्रधानमंत्री रहे हैं। लाल के बाद जस्ट लाल आ गए, ठीक है, जो थे जवाहरलाल और लाल के बाद बिल्कुल लाल, लाल बहादुर शास्त्री। बच्चों गुलजारी लाल नंदा कार्यवाहक के तौर पे सिर्फ कार्य किया था, प्रधानमंत्री नहीं थे ये, ठीक है। पद बहुत बड़ा है, मृत्यु हो गई इनकी, इनकी तो पद को खाली तो नहीं छोड़ेंगे, तो कार्यवाहक के रूप में कोई पद संभालेगा जब तक कि कोई नए प्रधानमंत्री जी नियुक्त नहीं हो जाते, ठीक है। तो देखिए लाल के बाद बिल्कुल लाल आ गया, तो उनके बाद उनकी बेटी आई जवाहरलाल नेहरू जी की, ठीक है। जैसा आप जानते हैं वंश चल रहा था काफ़ी लंबे समय से, है ना, कांग्रेस पार्टी में। तो इंदिरा गांधी जी आए, इंदिरा गांधी जी मिसयूज़ कर गए, आपातकाल लगा गई यहाँ पर दो साल का, जिसमें भाई सब नाराज़ हो गए तो उनको हटाया, मतलब कि इनकी पार्टी हार गई बुरी तरह से जब नया चुनाव हुआ तो। तो ऐसे में ये नाराज़ होके बोले कि देखना मेरा चरण वापस आएगा, जी हाँ मेरा चरण वापस आएगा। मोरारजी देसाई मेरा चरण, मोरारजी से हो गया मेरा और चरण से हो गया चरण सिंह। चरण सिंह जी ने कभी चरण ही नहीं रखे, कहाँ, लोकसभा में। मोरारजी देसाई, ठीक है, मोरारजी देसाई ऐसे थे जो गैर कांग्रेसी थे, है ना, कांग्रेस के नहीं थे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी तो अब ख़त्म हो चुकी थी ना उस समय। क्योंकि क्या हुआ था, इंदिरा गांधी जी ने आपातकाल लगाए थे तो इनकी पार्टी हार गई थी, है ना, हार गई थी उस वजह से तो गैर कांग्रेसी आए थे, ये कांग्रेस के नहीं थे, जनता दल के थे। तो इसलिए एक पॉइंट इनका ये भी याद रखने के लिए है कि मोरारजी देसाई जो थे वो प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री एवं प्रधानमंत्री पद से भी त्यागपत्र देने वाले भी प्रथम प्रथम ही थे, है ना। पहले तो बन गए प्रधानमंत्री गैर कांग्रेसी, पहले तो सिर्फ कांग्रेस का ही पत्ता चलता था, लेकिन ये गैर कांग्रेसी आए तो इन्होंने भी पहले ही त्यागपत्र दिया अपने पद से, ठीक है। देखिए इंदिरा जी ना, नाराज़ हुई, कहा कि मेरा चरण वापस आएगा, और आया, वापस आई, साथ में अपने बच्चे को भी लाई। इंदिरा गांधी जी आए, फिर राजीव गांधी आए। उसके बाद ये विश्वास प्रताप सिंह जी सिंह जी अपने कभी भी विश्वास, मतलब कि इन्होंने जो विश्वास होता है मत, वो प्राप्त करने में ये असफल रह गए, ठीक है। और ये पहले प्रधानमंत्री थे इसमें, तो नाम का बिल्कुल उल्टा कर गए और श बिल्कुल एट जैसा दिख रहा है, तो यहाँ से हमने देख लिया कि आठवें नंबर के प्रधानमंत्री चंद्रशेखर, क्योंकि चंदा मामा हमने देख लिया नौ बजे। पीवी नरसिम्हा राव, पीवी वी बिल्कुल मिरर इमेज बना रहा है दस की, मिरर में उल्टा आप ऐसे हाथ में लिख के ऐसे मिरर से देखोगे तो बिल्कुल ऐसा दिखेगा आपको, ठीक है। मान लीजिए ये ज़ीरो को ऐसे मान लीजिए, ठीक है, बिल्कुल ऐसा दिखेगा मिरर इमेज जैसा। तो बस ये हो गया टेंथ नंबर के पीवी नरसिम्हा राव। और इनके लिए एक पॉइंट है समझने के लिए कि पद ग्रहण करने के समय किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे, ठीक है। अटल बिहारी वाजपेयी जी तेरह दिन ही निकाल के गए, ग्यारहवें नंबर पे आए, फिर फोर्टीन पे आए, फिर फिफ्टीन नंबर पे आए, ठीक है। बीच में दो ऐसे प्रधानमंत्री थे जिनके इतना ज़्यादा नाम फेमस नहीं है, जो है एच डी देवगौड़ा और इंद्र कुमार गुजराल। तो पॉइंट इनके लिए कुछ ज़्यादा समझने के लिए भी नहीं है, लेकिन एच डी जो देवगौड़ा है वो पद ग्रहण करते समय विधानसभा के सदस्य थे, बस ये याद रखना है, ठीक है। और अटल बिहारी वाजपेयी जी देखिए ग्यारह हमने याद किया ना, इलेवन, फोर्टीन और फिफ्टीन, और तेरह दिन सिर्फ निकाल के गए थे ग्यारहवें वाले में, ठीक है, ग्यारहवें नंबर पे जो प्रधानमंत्री थे। उसके बाद नरेंद्र मोदी जी आए सिर्फ मन की बात करने के लिए, ठीक है, काम बहुत अच्छे किए इन्होंने, लेकिन मन की बात बहुत करते हैं, ठीक है। तो पहले मन की बात हुई डॉक्टर मनमोहन सिंह जी, ठीक है, तो मन की बात से हो गया मनमोहन सिंह जी और नरेंद्र मोदी जी जो अभी तक चल ही रहे हैं, 2021 आ गया, आप जानते हैं, तो तो आपको याद हो जाएगा। लेकिन मोदी जी से पहले मनमोहन सिंह जी आते हुए कैसे याद होगा कि नरेंद्र मोदी जी हमेशा अपने मन की बात करते हैं, तो पहले मनमोहन सिंह थे, फिर नरेंद्र मोदी जी थे, ठीक है। I hope ये सारे याद होंगे, हो गए होंगे आप लोगों को, काफ़ी आसान है समझना, कुछ भी टिपिकल नहीं है, कोई ट्रिक मतलब इतना टफ नहीं है, कोई दोहा नहीं है, ट्रिक ही है इसमें, बहुत सारी चीज़ें, कंसेप्ट भी आपके सारे क्लियर कर दिए, फैक्ट्स भी बता दिए हैं। I hope video पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.